हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप बाइंग प्रेशर और SELLING PRESSURE को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो हम बाइंग प्रेशर और SELLING PRESSURE को आइडेंटिफाई करेंगे वो एक लीडिंग इंडिकेटर की मदद से आइडेंटिफाई करेंगे और वो काफ़ी पावरफुल लीडिंग इंडिकेटर है। उसका क्या नाम है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। और यहाँ से हमें और क्या बेनिफिट मिलेगा, इसके जरिए हम मार्केट के मोमेंटम को आइडेंटिफाई कर लेंगे और जैसे मार्केट के मोमेंटम को आइडेंटिफाई कर लेंगे उसके बाद हमें यहाँ पे ट्रेंड आइडेंटिफाई करने में भी हेल्प मिलेगा। और जैसे हम ट्रेंड आइडेंटिफाई कर लिए, यहाँ पे मेरा सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट काम यहीं पे हो गया। उसके बाद हम काफ़ी आसानी से ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं, चाहे वो अपॉर्चुनिटी आपका बाई साइड की तरफ हो या फिर सेल साइड की तरफ हो। तो चलिए इस वीडियो में हम एक पावरफुल लीडिंग इंडिकेटर के बेसिस पे बाइंग प्रेशर और SELLING PRESSURE को आइडेंटिफाई करते हैं। तो इस वीडियो में जो हम लीडिंग इंडिकेटर का इस्तेमाल करने जा रहे हैं, जिसके बेसिस पे हम बाइंग प्रेशर और SELLING PRESSURE आइडेंटिफाई करेंगे, उसका नाम है ऑन बैलेंस वॉल्यूम। शायद आपने इसका नाम सुना होगा, लेकिन बहुत सारे लोगों ने इसका नाम नहीं सुना होगा क्योंकि जनरली लोग इसके बारे में नहीं बताते हैं। और ये एक पावरफुल इंडिकेटर है जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है मार्केट के मोमेंटम और ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने में। तो चलिए देखते हैं इसका हम इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम एक एक करके आपको सारा प्रोसेस बताते हैं। इसका आप इस्तेमाल दो तीन तरीके से कर सकते हैं और जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आप यहाँ पे क्या फाइंड कर सकते हैं, यहाँ पे आप फाइंड कर सकते हैं पॉजिटिव डाइवर्जेंस, जो कि आपको बताएगा कि आने वाले टाइम में क्या है, मार्केट का अप ट्रेंड रहने वाला है। उसके बाद आप यहाँ पे काफ़ी अर्ली निगेटिव डाइवर्जेंस को भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं, जो कि आपको बताएगा कि मार्केट में निगेटिव ट्रेंड आने वाला है। उसके साथ साथ आपको एक बताएगा जहां पे डाइवर्जेंस आपका एक स्ट्रेट लाइन फॉर्म करेगा, यानी ये बोल सकते हैं कि पैरेलल चैनल या फिर पैरेलल लाइन का फॉर्मेशन करेगा। और इसके जरिए भी हम आसानी से प्राइस एक्शन को समझते हुए पॉजिटिव डाइवर्जेंस और निगेटिव डाइवर्जेंस या फिर बाइंग प्रेशर या फिर SELLING PRESSURE को हम आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो ये तीन कंडीशन है, तीनों कंडीशन को हम एक एक करके समझते हैं। अब यहाँ पे देखिए प्राइस एक्शन के साथ ये कॉम्बिनेशन कितना सुटेबल बैठेगा और कितनी आसानी से हम बाइंग प्रेशर SELLING PRESSURE को फाइंड कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए ये जो आपका व्हाइट कलर का लाइन है, ये है क्या आपका ऑन बैलेंस वॉल्यूम, जिसको हम लोग ओ बी बी शॉर्ट में बोलते हैं। अगर आपको इसका इस्तेमाल करना है तो ट्रेडिंग व्यू के प्लेटफॉर्म पे जाना या फिर जिस भी ब्रोकर में आपका Demat account है वहां पे आपको जाना, इंडिकेटर पे क्लिक करना और सिंपली आपको ओ बी बी टाइप करना, वो आ जाएगा।
उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, एक सिंपल मूविंग एवरेज ऐड करना, जो कि सारे लोग ऐड करना जानते हैं, S M A twenty day S M A डालना, मतलब twenty day simple moving average आपको यूज करना है। और यहाँ पे जो आपको ये जो येलो कलर का लाइन दिख रहा है, ये आपका ट्वेंटी एस एम ए, जो कि है आप लोग आसानी से इसी इंडिकेटर की मदद से इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर जिस भी ब्रोकर में Demat account है वहाँ पे भी आप आसानी से ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब देखिए, अब हमें यहाँ पे क्या फाइंड करना है। यहाँ पे जो आपको व्हाइट कलर का लाइन दिख रहा है, यहाँ पे हमें डाइवर्जेंस फाइंड करना है। इसका हमें वैल्यू से कोई मतलब नहीं है, इसका वैल्यू कितना भी हो, जैसे आरएसआई में हम वैल्यू देखते हैं, यहाँ पे इसके वैल्यू से हमें कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे हमें देखना है डाइवर्जेंस का मतलब है कि इसका इंक्लिनेशन डाउन साइड की तरफ है, अप साइड की तरफ है, या फिर ये आपका स्ट्रेट लाइन बना रहा है। इसका जो डाइवर्जेंस है यानी इंक्लिनेशन या झुकाव किस तरफ है, नीचे साइड की तरफ, अप साइड की तरफ है, या फिर स्ट्रेट लाइन का फॉर्मेशन कर रहा है, वो यहाँ पे हम फाइंड करेंगे। अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, आपका एक यहाँ पे लो बनाया है और दूसरा लो यहाँ पे बनाया है, मतलब ये क्या फॉर्म कर रहा है, हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। और इस दोनों को ज्वाइन करें तो इसका जो इंक्लिनेशन है वो कहाँ पे है, अप साइड की तरफ जा रहा है, यानी इसका डाइवर्जेंस आपका ऊपर साइड की तरफ जा रहा है। और यहाँ पे क्या हो रहा है, प्राइस भी आपका ऊपर साइड की तरफ ही जा रहा है इस पार्टिकुलर रीजन में। मतलब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बाइंग प्रेशर है, यानी यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव डाइवर्जेंस है, यानी मार्केट का डायरेक्शन कहाँ रहेगा, अप साइड की तरफ मार्केट का डायरेक्शन रहेगा। यानी यहाँ पे हमने ट्रेंड फाइंड किया, क्या ट्रेंड मोमेंटम सब कुछ क्या अप साइड की तरफ है। तो यहाँ पे अब हमें क्या अपॉर्चुनिटी फाइंड करना है, यहाँ पे अब जो हमें ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करना वो बाइंग साइड की तरफ ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करना। अब यहाँ से आपको दो तीन बेनिफिट हो रहा है। सबसे पहला बेनिफिट क्या हो रहा है कि जो भी लोग इस पार्टिकुलर पोर्शन में सेल करके ट्रैप हो सकते थे, इस ट्रैप से आप बच गए क्योंकि आपने मार्केट के सही ट्रेंड, सही मोमेंटम को आइडेंटिफाई किया। यानी आप यहाँ पे ट्रैप होने से बच सक बच गए, यानी जो लॉस हो सकता था आपको वो लॉस से आप बच गए। अब इस लॉस से बचने के बाद आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सही डिसीजंस लेके आप यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हैं। यानी जहाँ पे मैक्सिमम लोग लॉस में रहेंगे वहाँ पे आप प्रॉफिट में रहोगे। कैसे, यहाँ पे देखो मार्केट पूरा का पूरा सिंगल डायरेक्शन में अपसाइड की तरफ नहीं गया, यहाँ पे गया और उसके बाद यहाँ पे अच्छा खासा गिरावट भी दिखाया, लेकिन इन सब के बावजूद भी हमने ट्रेंड मोमेंटम और जो प्रेशर आइडेंटिफाई किया वो सारा का सारा क्या इंडिकेट कर रहा है, बाइंग प्रेशर हमें इंडिकेट कर रहा है। तो इस पोर्शन के बाद यानी यहाँ पे एटलीस्ट दो लो या हाई फॉर्म होने के बाद हम यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे। अब यहाँ पे जो हम ये ट्वेंटी एस एम ए लिया है, ये हमें बताएगा कि कहाँ पे आपको बाई करना, इसका भी कुछ यूज होना चाहिए, ऐसे यहाँ पे हमने इसको नहीं रखा है। अब जैसे ही इसके बाद व्हाइट लाइन इस येलो लाइन को क्रॉस करके ऊपर निकलेगा वहां पे हम बाई करेंगे। इस पोर्शन पे देखिए इस पोर्शन पे यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ एंट्री लेने की कोशिश करेंगे, यानी यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। ठीक है, यहाँ पे मेरा एंट्री पॉइंट क्लियर हो गया। जब हम एंट्री ले रहे हैं लगभग वो प्राइस है आपका 690 के करीब, और ये कौन सा है, आईसीआईसीआई बैंक का अवरली चार्ट है। आईसीआईसीआई बैंक में हम 690 के प्राइस पे एंट्री ले रहे हैं। उसके बाद क्या हुआ, अब यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा। स्टॉप लॉस आप चाहो तो इस जो पोर्शन का लोएस्ट पॉइंट है उसको आप रख सकते हो, यानी तो प्रीवियस जो लोएस्ट पॉइंट बना है इसके, इसको आप एज अ स्टॉप लॉस के रूप में इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपका टारगेट प्राइस क्या होगा। अब देखिए ये मोमेंटम अपसाइड की तरफ कंटिन्यू है, वापस से आपका क्या बना रहा है, जो हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन है वो यहाँ पे कंटिन्यू है, और जब तक हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन कंटिन्यू है तब तक यहाँ पर आपको पोजीशंस में बने रहना, आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाता है। तो आप चाहो तो यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन जब तक यहाँ पे हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन है तब तक आपको यहाँ पे बने रहना है। इसके बाद ऊपर से कंटिन्यू है। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे भी लगभग आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन कंटिन्यू है। अब यहाँ पे इसका जो इंक्लिनेशन है ओबीवी का वो कहाँ गया है, नीचे साइड की तरफ गया है, यानी यहाँ पे आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन बनना स्टार्ट हो गया। कहाँ पे बनना स्टार्ट हो गया, इस पोर्शन पे, यानी जो पैटर्न था मेरा हायर लो वो पैटर्न यहाँ पे ब्रेक हुआ है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे हमने जो बाई किया 690 पे उसको यहाँ पे हम एग्जिट करेंगे लगभग आपका 750 टू 760 के करीब, यानी यहाँ पे मुझे प्रॉफिट कितना मिल गया, लगभग प्रॉफिट मिल गया मुझे 70 पॉइंट्स के करीब, यानी लगभग 10% का प्रॉफिट मुझे यहाँ पे आसानी से मिलता हुआ दिखा। और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हमने आसानी से एंट्री लिया और हमें यहाँ पे वेट करना लंबे टारगेट प्राइस के लिए, और जब यहाँ पे इसका थोड़ा बहुत डाइवर्जेंस सेंटीमेंट थोड़ा बहुत चेंज होता हुआ दिखा तो हम यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लिए। अब यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक कर लिए, अब काम यहीं पे खत्म नहीं होता। अब यहाँ पे और समझना है, यहाँ पे देखिए प्राइस क्या हो गया, प्राइस आपका एक रेंज पकड़ लिया, ठीक है। पहला कंडीशन क्या, प्राइस भी ऊपर जा रहा है और इसका डाइवर्जेंस भी ऊपर जा रहा है, ठीक है, प्राइस भी ऊपर जा रहा है, डाइवर्जेंस भी ऊपर जा रहा है। यहाँ पे हम बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करके बाई करेंगे। दूसरा कंडीशन यहाँ पे क्या हो रहा है, प्राइस आपका फ्लैट हो गया है। तो यहाँ पे प्राइस में क्या हो रहा है, अगर आप यहाँ पे हाइज देखो तो दोनों का हाई लगभग आपका सेम है, यानी हाई पे स्ट्रेट लाइन बन रहा है, यानी प्राइस एक्शन लगभग आपका हाई पे स्ट्रेट लाइन बना रहा है। जबकि अगर हम ओबीबी के यानी ऑन बैलेंस वॉल्यूम के हाई को देखें तो इसका इंक्लिनेशन आपका नीचे साइड की तरफ है, मतलब ये आपका स्ट्रेंथ नहीं दिखा रहा, ये दिखा रहा है कि मार्केट में स्ट्रेंथ नहीं है। That means ये कौन सा फेज बन जाता है, ये आपका बन जाता है डंपिंग फेज, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन फेज भी बोलते हैं। और यहाँ पे हमें क्या करना होता है, यहाँ पे हमें सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करना होता है। यानी ये लीडिंग इंडिकेटर ये आपको पहले ही बता दिया कि मार्केट यहाँ से कहाँ जाएगा, मार्केट यहाँ से नीचे गिरने वाला है। अब यहाँ पे हमें क्या अपॉर्चुनिटी फाइंड करना है, ये आपको बता दिया कि नीचे साइड की तरफ जाने वाला, यानी मार्केट में गिरावट आने वाला है, ये लीडिंग इंडिकेटर पहले बता दिया। अब यहाँ पे हमें सेल अपॉर्चुनिटी फाइंड करना दूसरा कंडीशन ये है। तो यहाँ पे हम सेल अपॉर्चुनिटी कैसे फाइंड करें, उसके लिए डिफरेंट क्राइटेरिया है। आप ये जो पैटर्न बना है इसके लोएस्ट पॉइंट को मार्क कर लीजिए, लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके नीचे जाएगा तो आप यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं, या नहीं तो हमने यहाँ पे किसको रखा है, ट्वेंटी डे एस एम ए को रखा है, उसके बेसिस पे आप सेल पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हो। अब यहाँ पे हमने इसको मैं क्लियर कर देता हूँ ताकि यहाँ पे आपको क्लैरिटी के साथ दिख जाए। अब यहाँ पे हमने ये देख लिया यहाँ तक कि हमें पता चल गया कि मार्केट यहाँ से नीचे जाने वाला। अब यहाँ पे हम क्या वेट करेंगे, जैसे ही व्हाइट लाइन इस येलो लाइन को ब्रेक करके नीचे जाएगा हम यहाँ पे सेल करेंगे। तो हम इस पर्टिकुलर लेवल पे, यानी इस लाइन के इस लाइन के करीब यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे, जो कि आपका लेवल बनेगा 750 करीब, यानी 750 करीब यहाँ पे हम सेल कर रहे हैं। तो हमने प्रॉफिट बुक किया था इसी लेवल के आसपास और इसी लेवल के आसपास हम यहाँ पे सेल भी कर रहे हैं। यानी यहाँ पे आपको परफेक्ट एंट्री पॉइंट बना के दे रहा है, चाहे आप बाइंग साइड की तरफ हो या फिर सेल साइड की तरफ हो। यहाँ पे भी समझिए, प्राइस आपका ऊपर तक गया, कुछ लोग यहाँ पे एंट्री लिए होंगे, कुछ लोग यहाँ पे एंट्री लिए होंगे। जो लोग काफ़ी ऊपर पे एंट्री लिए होंगे वो अच्छा खासा प्रॉफिट मिस कर दिया। हमने क्या, हमने वेट किया और जब गिरावट आया दोबारा तो हमें यहाँ पे बोला कि यहाँ पे बाई करो और परफेक्ट एंट्री पॉइंट बताया। वैसे ही यहाँ पे जब सेलिंग मोमेंटम का स्टार्ट ही हुआ है उसी टाइम पे हमें बता दिया कि हमें यहाँ पे सेल करना है, तो हम यहाँ पे 750 के लेवल पे सेल किए हैं। अब यहाँ पे हमें कब तक नहीं रुकना है, सेलिंग मोमेंटम यानी जो सेल कॉल लिया उसको कंटिन्यू रखना है जब तक ये आपका लोअर हाई का फॉर्मेशन कर रहा है। यहाँ पे कंटिन्यू लोअर हाई का फॉर्मेशन चल रहा है, कंटिन्यू है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हुआ, इस पोर्शन पे जो लोअर हाई का पैटर्न है वो यहाँ पे ब्रेक हुआ है। तो जो हमें प्रॉफिट बुक करना है इस पार्टिकुलर पोर्शन पे प्रॉफिट बुक करना है, यानी लगभग आपका 680 करीब ले सकते हैं। यानी हमने सेल किया था 750 के लेवल पे और प्रॉफिट बुक किया 680 के लेवल पे, यानी 680 के लेवल पे बाई किया। यहाँ पे भी लगभग हमें 70 पॉइंट का प्रॉफिट मिल गया। हमने यहाँ पे बाई किया, बाई में हमें 70 पॉइंट का प्रॉफिट मिला, सेल किया तो सेल में हमें 70 पॉइंट का प्रॉफिट मिला, लगभग यहाँ पे 10% का प्रॉफिट हमने आसानी से कमा लिया। अब यहाँ पे सोच रहे हैं कि यहाँ पे आप स्टॉप लॉस क्या रखेंगे, तो इससे पहले जो भी हाईएस्ट पॉइंट है ये हमारा क्या बन जाएगा, एसएल के रूप में काम करेगा। और उसके बाद सेल साइड की तरफ तो टारगेट पता ही है कि टारगेट हमें कहाँ तक ले जाना है, तो आसानी से यहाँ पे हम 9-10% के प्रॉफिट के लिए जा सकते हैं। और यहाँ पे हमने क्या देख लिया, यहाँ पे आपका तीसरा क्राइटेरिया आ गया, क्या हो रहा है, यहाँ पे आपका लोअर हाई का फॉर्मेशन हो रहा है, यानी इसका जो डाइवर्जेंस है वो आपका कहाँ जा रहा है, पहला क्राइटेरिया था दोनों ऊपर साइड की तरफ जा रहा है, यहाँ पे हमें बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करना। दूसरा क्राइटेरिया क्या था, ये हाई बनाया था और ये था निगेटिव था, मतलब यहाँ पे सेल करना है कहाँ पे, फ्यूचर में, अभी सेल नहीं करना। ये आपका लीडिंग इंडिकेटर बता दिया कि आगे प्राइस नीचे साइड की तरफ जाना है, तो हमें यहाँ पे एंट्री कब लेना, जब तीसरा कंडीशन आ जाए, दोनों नीचे साइड की तरफ जाना लग जाए, तो यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ जाना है। तो अभी तक यहाँ पे हमने इस तीन कंडीशन को सेटिस्फाई कर लिया, यानी ओबीबी और प्राइस एक्शन को देखते हुए हमने कितनी आसानी से ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट किया और प्रॉफिट बनाया। यानी यहाँ पे हमें क्या पता चल गया, ये आपका कौन सा है, एडवांसिंग फेज है, यानी जहाँ पे प्राइस आपका ऊपर जा रहा। उसके बाद ये हमें क्या बता दिया, ये बता दिया कि ये आपका कौन सा फेज है, डिस्ट्रीब्यूशन फेज है। उसके बाद तीसरा ये हमें क्या बता दिया, यहाँ पे आपका डिक्लाइनिंग फेज है। और सारे फेज को वो काफ़ी अर्ली हमें प्रिडिक्ट करके बता दिया है ये इंडिकेटर के बेसिस पे, और बस इस दो इंडिकेटर का इस्तेमाल करके हम यहाँ पे एंट्री भी ले रहे हैं और यहाँ पे हम प्रॉफिट भी आइडेंटिफाई करें, यानी हमारा टारगेट प्राइस कितना होगा। बस स्टॉप लॉस लगाने के लिए प्रीवियस लोएस्ट पॉइंट या फिर हाईएस्ट पॉइंट को हमें मदद लेना पड़ता है। तो यहाँ पे अब हम और एग्जाम्पल के जरिए इसको समझने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पे हम आ जाते हैं रिलायंस के डेली चार्ट पे। मैंने क्या बोला था, आवरली चार्ट से नीचे नहीं जाना क्योंकि आपका एक्यूरेसी लेवल ख़राब हो सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या हो रहा है, सेम लो का फॉर्मेशन हो रहा है और ऊपर में अगर हम करें तो ये लगभग आपका पैरेलल लाइन का फॉर्मेशन कर रहा है, यानी जो डाइवर्जेंस है वो आपका स्ट्रेट लाइन का फॉर्मेशन कर रहा है। और प्राइस की अगर हम बात करें इस रीजन में, प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है, यानी यहाँ पे अगर हम फोर्थ कंडीशन देखें तो प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है, लेकिन ये जो डाइवर्जेंस है ये आपका दोनों का लो सेम है, यानी ये आपका इस तरीके से स्ट्रेट लाइन बना रहा है अगर हम लोएस्ट पॉइंट को कंसीडर करें तो। तो इस कंडीशन में क्या बता रहा, इस कंडीशन में बता रहा है कि मार्केट में यहाँ पे कमजोरी नहीं है और यहाँ पे प्राइस नीचे आ रहा है, मतलब प्राइस ज़्यादा देर तक नीचे नहीं आएगा। और ये जो फेज है ये कौन सा फेज है, हमें इंट दे रहा है, ये हमें बता रहा है कि एक्युमुलेशन फेज है, यानी यहाँ से जल्दी प्राइस आपका रिवर्सल लेने वाला है। तो जब भी ऐसा हो आपका ये क्या हो, ओबीबी अगर जहाँ पे सेम लो बनाए और प्राइस नीचे जा रहा हो, समझ जाइए कि यहाँ पे क्या हो रहा है, एक्युमुलेशन फेज है। इसके बाद बहुत जल्द हमें क्या देखने को मिलेगा, रिवर्सल देखने को मिलेगा। तो इसके जरिए आप काफ़ी हद तक रिवर्सल को भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं और आने वाले टाइम में क्या आएगा, ये एक लीडिंग इंडिकेटर है, हमें पहले बता रहा है कि यहाँ पे क्या आ सकता है, यहाँ पे हमें बाइंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। यानी यहाँ पे हमने काफ़ी अर्ली बाइंग प्रेशर को प्रिडिक्ट किया, क्योंकि ये जो सिचुएशन बना है, मार्केट नीचे आने के बाद सिचुएशन बना है और लगभग आपका 2200 क्या है, ये आपका एक सपोर्ट लेवल भी है। और ये सारा कांड कहाँ पे हो रहा है, ये सारा कांड सपोर्ट लेवल के पास हो रहा है, जहाँ पे बायर्स मजबूती के साथ खड़े रहते हैं और बायर्स अपना स्ट्रेंथ दिखाते हैं। तो ये सारा सिचुएशन देखते हुए हमें क्या फाइंड कर गया कि आने वाले टाइम में बाइंग प्रेशर हमें देखने को मिल सकता है। तो आने वाले टाइम में हमें क्या करना है, यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करना, यानी हमने आने वाले ट्रेंड को अभी ही आइडेंटिफाई कर लिया और यहाँ पे हमें आगे सेलिंग अपॉर्चुनिटी नहीं खोजना, यानी सेल साइड की तरफ जो भी ट्रैप बिछाया जाएगा उस ट्रैप से हम बच सकते हैं, उस ट्रैप को हम इम्यून कर सकते हैं, उस ट्रैप से हम इम्यून हो गए। तो इस तरीके से आप मार्केट में लंबे समय तक बने रह सकते हैं। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद हम बाई कब करेंगे, जब ही आपका अपसाइड की तरफ पेस पकड़ना शुरू कर देगा। आप यहाँ पे देखिए ये आपका अपसाइड की तरफ जाना स्टार्ट हो गया और यहाँ पे प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जाना स्टार्ट हो गया, हम बाई करेंगे। लेकिन हम बाई करने के लिए क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, एस एम ए रखे हुए हैं, तो हम उसकी मदद लेंगे। अब इसके बाद देखिए ये एस एम ए ऑलरेडी आपका इसके ऊपर है या फिर इस पर्टिकुलर पॉइंट पे ऊपर आ गया, तो चाहो तो आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हो, यानी थोड़ा सा और इंतजार करके इस लेवल के आसपास आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हो, जब से ये एस ओ बी बी का लाइन, वाइट लाइन आपका ऊपर जाना स्टार्ट कर दिया है, तब आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हो। तो यहाँ पे अगर आप इस लेवल पे एंट्री लो या थोड़ा लोएट भी एंट्री लो तो ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हम 5 से 10% मूव के लिए जा रहे हैं। अगर हम 1-2% के बाद भी एंट्री लेते हैं तो हमें अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे मिलता हुआ आसानी से दिख जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आप accumulation phase, distribution phase, advancing, declining को अलग-अलग तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट आपको हमेशा अलग-अलग चैलेंज देता है। कभी भी मार्केट अपने आप को रिपीट कम करता है, बहुत कम बार रिपीट करता है, बहुत कम बार आपको प्रिडिक्टेबल मूव देता है। हर एक बार आपको डिफरेंट सिचुएशन, नया सिचुएशन देगा। इसलिए मार्केट में जिसके पास 20 साल का भी एक्सपीरियंस है उसको भी डेली मार्केट कुछ ना कुछ न्यू चीज़ बताता है। इसलिए आप कितना भी मार्केट में टाइम स्पेंड कर लो, आपको कभी भी मार्केट प्रिडिक्टेबल नहीं लगेगा, हमेशा आपको सरप्राइज और शॉक देते रहेगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वापस से आपका क्या बना दिया, ये हाई और ये है, लगभग सेम हाई बना दिया। मतलब अगला कंडीशन क्या है, लगभग ये आपका फिफ्थ कंडीशन हो गया। प्राइस आपका कहाँ जा रहा, अपसाइड, प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है, लेकिन ये आपका सेम हाई पे एक स्ट्रेट लाइन का फॉर्मेशन कर दिया। मतलब ये क्या बता दिया कि यहाँ पे बायर्स में अब स्ट्रेंथ नहीं है, यानी मार्केट यहाँ पे ज़्यादा ऊपर जाने वाला नहीं है। मतलब आने वाले टाइम में जो क्या है, प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जाएगा। मतलब यहाँ पे ये डिस्ट्रीब्यूशन फेज को हमें अर्ली प्रिडिक्ट करने में हेल्प कर दिया। और ये सारा कांड कहाँ पे हो रहा है, ये सारा कांड जो शुरू हुआ है लगभग आपका 2700 से लेके 2800, जो कि एक क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल के पास है, यानी लगभग ये आपका ऑल टाइम हाई के आसपास है, जहां पे कभी भी हमें SELLING PRESSURE हावी होता हुआ दिख सकता है। और ये पहले ही बता दिया कि यहाँ पे बायर्स में स्ट्रेंथ नहीं है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ जाने के बारे में सोचना भी नहीं है। और जो भी लोग पूरा गिरावट के बाद यहाँ पे बाई किए होंगे या यहाँ पे बाई किए होंगे, वो क्या हो गए होंगे, वो यहाँ पे ट्रैप हुए होंगे और अल्टीमेटली उनको लॉस से कोई नहीं बचा सकता। लेकिन ये लॉस से आपको कौन बचा लिया, ON BALANCE VOLUME, जो कि एक लीडिंग इंडिकेटर है, वो यहाँ पे आपको लॉस से बचा लिया। अब यहाँ पे हमें क्या फाइंड करना है, अब यहाँ पे हमें सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करना है और हमें सेल साइड की तरफ एंट्री कब लेना, उसके लिए हमने किसको रखा है, एस एम ए को रखा है, वो हमें बताएगा। तो यहाँ पे देखिए व्हाइट लाइन ऊपर है, इसको ब्रेक करके व्हाइट लाइन नीचे गया, मतलब यहाँ पे इसने इंडिकेट कर दिया कि सेल करो। ये लगभग आपका 2750 के आसपास यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस ले रहे हैं। तो यहाँ पे हमने 2750 के लेवल पे सेल किया। अब हमें प्रॉफिट बुक क्या करना है, प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आ रहा है और ये भी नीचे साइड की तरफ आ रहा है, यानी लगभग काफ़ी तेज़ी से नीचे आ रहा है। उसके बाद यहाँ पे वी शेप रिकवरी बना दिया और जैसे वी शेप रिकवरी दिखाया है तो वी शेप रिकवरी थोड़ा बहुत ही कंप्लीट होने के बाद हम इस लेवल के करीब या फिर इस लेवल के आसपास यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, एग्जिट कर लेंगे। यानी हमने सेल किया था 2750 पे और लगभग हम 2450 पे यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई करेंगे। यानी मेरा प्रॉफिट लगभग कितना बना, 300 पॉइंट का यहाँ पे हमें प्रॉफिट बना और 300 पॉइंट लगभग कितना हो गया आपका, तो यहाँ पे लगभग आपको 11 टू 12% का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख गया। तो देख सकते हैं यहाँ पे हम बड़े बड़े प्रॉफिट के लिए जा रहे हैं और यहाँ पे 11 से 12% का प्रॉफिट मिल रहा है। 11 से 12% छोड़ दीजिए, यहाँ पे आप 3-4% का प्रॉफिट मिस भी कर दोगे तो आपको कितना 5 टू 7% का प्रॉफिट यहाँ पे आपको आसानी से मिलता हुआ दिख जाएगा। अगर आप लेट एंट्री लेते हो या फिर लेट भी एग्जिट करते हैं, ये कंप्लीट होने के बाद भी एग्जिट करते हो, फिर भी यहाँ पे आपको 5 से 7% का प्रॉफिट बनाने से कोई नहीं रोक सकता है। तो जब भी आपको एक और चीज़ ध्यान देना है कि जब भी आपको आपने सेल किया, ऊपर से नीचे आ रहा और वी से रिकवरी दिखाया, तो आपको पोजीशंस एग्जिट करना है, या फिर आपने बाई किया और ऊपर जाने के बाद इस तरह से वी शेप रिकवरी दिखा रहा है तो वहाँ पे आपको बाइंग पोजीशंस एग्जिट करना है। यानी वी शेप रिकवरी के बाद आपको जल्दी से इंस्टेंट डिसीजंस लेना और जो भी पोजीशन है आपको वहाँ पे स्क्वायर ऑफ करना है। यानी आपका ट्रेड अगर प्रॉफिटेबल है, जहाँ पे भी आपको डाउट या फिर कंफ्यूजन लग रहा है, तो आप क्या कर सकते हो, एक काम तो आप ये कर सकते हो कि आप यहाँ पे ट्रेलिंग एसएल का इस्तेमाल कर सकते हो, या नहीं तो उसको एग्जिट करके आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो। सो उम्मीद करते हैं कि आपको यहाँ पे ON BALANCE VOLUME जो कि एक पावरफुल लीडिंग इंडिकेटर है, उसका इस्तेमाल आप करके कैसे BUYING PRESSURE SELLING PRESSURE को आइडेंटिफाई करते हुए मार्केट के मोमेंटम और ट्रेंड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं और काफ़ी आसानी से ट्रैप से बच के प्रॉफिट बना सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा और इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।